दोस्तों, कुछ दिनों से प्रधानमंत्री narendra modi जी के Twitter अकाउंट पर पता नहीं कौन बैठा है कि लगातार उनके Twitter अकाउंट से एक ट्रोलर की माफिक दोस्तों ट्वीट किया जा रहा है। न जाने किसको मोदी जी ने अपना अकाउंट सौंप दिया है, किसको नहीं, समझ में नहीं आ रहा है। अब आप सोचिए कि इतने बड़े लोकतंत्र के प्रधानमंत्री जी के अकाउंट से ऐसा ट्वीट किया जाता है अपनी विपक्षी पार्टियों को गरियाने के लिए जिसमें इमोजीज का इस्तेमाल होता है। आज तक देखिए, अभी तक प्रधानमंत्री narendra modi जी साढ़े नौ साल से तकरीबन कह सकते हैं दो कार्यकाल उनके पूरे होने वाले हैं प्रधानमंत्री के तौर पर। दो कार्यकाल में अभी तक प्रधानमंत्री मोदी जी को इस तरीके के ट्वीट्स करते हुए नहीं देखा गया था दोस्तों, लेकिन मोदी जी ट्वीट कर रहे हैं। अब जिस खबर को लेकर या जिस मामले को लेकर उन्होंने ट्वीट किया है, सीधे तौर पर congress पर निशाना साधा है, भ्रष्टाचार को लेकर उन्होंने निशाना साधा है। अब हम आपको यह भी बताएंगे कि मोदी जी ने ट्वीट क्या किया है और अभी तक वैसे कितने ट्वीट कर चुके हैं जिसकी वजह से उनको ट्रोलर्स, ट्रोलर की तरह देखा जा रहा है दोस्तों। वहीं दूसरी तरफ आपको यह भी बताएंगे कि प्रधानमंत्री narendra modi जी congress पर तो भ्रष्टाचार के आरोप लगा रहे हैं, लेकिन अपनी उन एजेंसियों के कारनामों पर कैसे खामोश हो जाते हैं जिनके अधिकारी जगह-जगह पकड़े जा रहे हैं रिश्वत लेते हुए। पूरा मामला क्या है इस खबर में मैं आपको बताऊंगी दोस्तों। नमस्कार, मेरा नाम है जयंती झा और आप देख रहे हैं देशनीति।
देशनीति, केवल सच्ची और पक्की खबरें।
दोस्तों, प्रधानमंत्री narendra modi जी के Twitter अकाउंट से एक बार फिर से एक ऐसा ट्वीट किया गया है जिसने सबको चौंका दिया और सबको इस सोच में डाल दिया कि क्या वाकई में ये मोदी जी का ही अकाउंट है या फिर हम किसी फेक और किसी ट्रोल के अकाउंट पर आ गए हैं जिसने फॉलोअर्स को बढ़ाने के लिए इस तरीके के ट्वीट्स करने शुरू कर दिए हैं। इनको आप दो रुपल्ली गैंग वाले जो लोग, जो आईटी सेल की सेना के जितने भी कार्यकर्ता होंगे दोस्तों, जो जिस तरीके के ट्वीट वो करते हैं ना, प्रधानमंत्री narendra modi जी के ऑफिशियल Twitter अकाउंट से उस तरह के ट्वीट किए जा रहे हैं। सबसे पहले तो आपकी स्क्रीन पर वो नया नवेला ट्वीट है, ताजा ताजा ट्वीट है दोस्तों, जिसमें प्रधानमंत्री मोदी जी क्या लिखते हैं जरा पहले आप वो सुन लीजिए और किस खबर पे लिखते हैं ये भी मैं आपको बताती हूँ। प्रधानमंत्री मोदी ने लिखा है, देशवासी इन नोटों के ढेर को देखें और फिर इनके नेताओं की ईमानदारी के भाषणों को सुने। इसके बाद मोदी जी हंसने वाले इमोजीज का इस्तेमाल करते हैं। इसके नीचे मोदी जी लिखते हैं, जनता से जो लूटा है उसकी पाई पाई लौटानी पड़ेगी, ये मोदी की गारंटी है। और इसके नीचे फिर से इमोजीज का इस्तेमाल किया जाता है। अब ये जो ट्वीट है दोस्तों, ये हैरान इसलिए भी कर देता है क्योंकि महज एक या दो दिन पहले आप समझ लीजिए बिल्कुल इसी तरीके का ट्वीट जो है प्रधानमंत्री मोदी जी ने किया था, और वो भी देखिए इस वक्त मैं आपकी स्क्रीन पर आपको मैं दिखा रही हूं, ध्यान से देखिए और पता लगाइए कि प्रधानमंत्री मोदी जी का ही ट्वीट हो सकता है या फिर नहीं। उसके बाद मैं आपका ध्यान दिलाऊंगी उस खबर पर जिस खबर को लेकर मोदी जी ने ट्वीट किया है। इससे पहले मोदी जी ने तीन राज्यों में बीजेपी की जीत और congress की हार को लेकर इंडिया टुडे के एंकर ने जो एंकरिंग का वीडियो शेयर किया था उस पर ट्वीट किया था दोस्तों, और उस पर ट्वीट करते हुए उन्होंने बहुत सारे इमोजीज का इस्तेमाल किया था। आपकी स्क्रीन पर वो ट्वीट भी मैं दिखा रही हूं। और उन्होंने congress को घमंडी बताया था, सत्तर साल के शासन में congress ने यही किया है, congress को स्वीकार कर लेना चाहिए कि जनता अब उन्हें नहीं स्वीकार करेगी, फलाना फलाना चीजें जो है मोदी जी ने अपने उस वाले ट्वीट में भी लिखी थी। और अब जो दोबारा ट्वीट किया है इसमें भी इमोजीज का इस्तेमाल किया है। मतलब एक नौसिखिया जिसको Twitter अकाउंट पकड़ा दिया जाए और वो ये ना समझ पाए कि ये किसका अकाउंट है, कम से कम प्रधानमंत्री पद की गरिमा ही रख लीजिए ट्वीट करते हुए। तो ऐसा लग रहा है दोस्तों किसी नौसिखिया को ये अकाउंट पकड़ा दिया गया है। लेकिन अगर वाकई में प्रधानमंत्री मोदी ही ये ट्वीट कर रहे हैं तो हैरानी वाली बात है। और फिर दिमाग घूमता है कि आखिर ये किस बात का असर है, ये किस चीज का असर हो सकता है, जीत या फिर किसी और चीज का। तो अभी इस वक्त मैं आपकी स्क्रीन पर जो ट्वीट का ट्वीट का स्क्रीनशॉट दिखा रहे हैं दोस्तों, प्रधानमंत्री मोदी का जो नया ताजा वाला ट्वीट है, इसमें देखिए इन्होंने एक खबर शेयर की है दैनिक भास्कर की। दैनिक भास्कर की इस खबर में जानकारी है कि झारखंड से congress के राज्यसभा सांसद dhiraj sahu के दस ठिकानों पर रेड पड़ी और 200 करोड़ कैश मिले, गिनती जारी है। हमने शुरू से लेकर एंड तक ना ये कभी किया है ना ये कभी करेंगे कि कोई खबर अगर किसी और पार्टी के से जुड़ी हुई है दोस्तों या किसी और पार्टी के सांसद से जुड़ी हुई है तो वो हम आपको नहीं दिखाएंगे। बेशक ये जो खबर है ये सच है और जहां रेड पड़ी है अगर वहां से कैश इतना मिला है तो फलाना सांसद के खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए। यहां तक कि किसी भी सांसद के खिलाफ अगर ऐसी ऐसा कुछ सबूत मिले, ऐसी कुछ जांच हो और जांच में कुछ सबूत पाए जाएं तो उनके खिलाफ कार्रवाई हो, बेशक हो। लेकिन फिर सवाल ये उठता है कि क्या सबके ऊपर इसी तरीके से कार्रवाई होती है या फिर इसके लिए भी आप, आपकी चयनात्मक जो आ, प्रोसेस है वो शुरू हो जाती है। Choosy, pick and choose. Supreme court की तरफ से अक्सर इस शब्द का इस्तेमाल किया जाता है जब हमारे देश की सरकार अपनी राय के हिसाब से चलती है। तो पिक एंड चूज की ये जो राजनीति है ये जहां भाजपा हर तरफ कर रही है दोस्तों, वहीं प्रधानमंत्री मोदी स्वीकार करने के लिए तैयार नहीं है कि उनके अपने वो अधिकारी, उन्हीं की सरकार में जो एजेंसी चलाई जा रही है उसी एजेंसी के वो अधिकारी जो दूसरों को भ्रष्टाचार में लिप्त पाने के लिए रेड डालते हैं, वो खुद भ्रष्टाचार में संलिप्त पाए जाते हैं, खुद भ्रष्टाचार में पकड़े जाते हैं। मैं आपको दो उदाहरण देती हूं और उस एजेंसी का उदाहरण देती हूं जो बीते कुछ सालों में बहुत ज्यादा चर्चा में आई है दोस्तों, ईडी, प्रवर्तन प्रवर्तन निदेशालय। अब आप समझ रहे होंगे कि मैं कौन से मामले की बात करने वाली हूं, लेकिन फिर भी जो दर्शक नहीं समझ पा रहे हैं उनको समझाने के लिए दोनों मामले आपको बता देती हूं। पहला मामला है जो कि तमिलनाडु से हाल ही में सामने आया। तमिलनाडु में दोस्तों अभी हाल ही में एक अधिकारी को पकड़ा गया और वो ईडी के अधिकारी साहब थे जो कि घूस लेते हुए पकड़े गए। नाम क्या बताया गया? अंकित तिवारी। अब ध्यान से सुनिएगा आगे पूरी खबर क्या है, क्योंकि असलियत में ये जो कांड होते हैं, ये जो घूस कांड होते हैं, ये शायद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को नजर आते नहीं है दोस्तों, जबकि नजर आने चाहिए ना। आप अगर दूसरों पर आरोप लगा रहे हैं तो आपके ऊपर जो आरोप लगे उसकी चर्चा क्यों नहीं होती है? ये एक बड़ा सवाल है जो खड़ा होना चाहिए। देखिए, अब ये ये खबर है आपकी स्क्रीन पर कि ईडी अधिकारी अंकित तिवारी घूसकांड, तमिलनाडु विजिलेंस और एंटी करप्शन विंग ने ईडी दफ्तर में जब रेड मारी तो इनके खिलाफ सबूत पाए गए और ये साहब कहीं ना कहीं घूस लेते हुए पकड़े गए हैं। ईडी के अधिकारी अंकित तिवारी से जुड़े मामले को लेकर तमिलनाडु सतर्कता और भ्रष्टाचार निरोधक निदेशालय के अधिकारियों ने मदुरै में ईडी उप जोनल कार्यालय में रात भर अपनी तलाशी जारी रखी और ईडी अधिकारी अंकित तिवारी को डिंडीगुल जिले में एक डॉक्टर से 20 लाख रुपए की रिश्वत लेते हुए रंगे हाथों पकड़ा गया। और कुछ घंटे पहले सीआरपीएफ कर्मी मदुरै में ईडी उप जोनल कार्यालय पहुंचे थे, जहां डीवाईसी अधिकारी ईडी अधिकारी से जुड़े मामले के संबंध में तलाशी ले रहे थे। तलाशी लेने के बाद इन साहब को पकड़ लिया गया। और बिल्कुल इसी तरीके का, इसी से मिलता जुलता जो मामला है वो कहां से सामने आया था? राजस्थान से सामने आया था, जहां अभी बीजेपी की सरकार बन गई है दोस्तों। वहां आप कह कह सकते हैं कि ईडी के अधिकारी को रंगे हाथ जो है पकड़ा गया था राजस्थान में। आ, ये जो पूरा मामला सामने आया था, सब चौकन्ना रह गए थे कि जो ईडी दूसरों के घरों में जाके रेड मारकर और वहां से पैसे निकालने के लिए जानी जाती है या भ्रष्टाचार के मुद्दों पर कार्यवाही करने के लिए जानी जाती है, आखिर उस ईडी के अधिकारी अधिकारियों पर इस तरीके की कार्यवाही क्यों हो रही है? आखिर उस ईडी के जो अधिकारी हैं वो ऐसे रिश्वत लेते हुए, भ्रष्टाचार करते हुए कैसे पकड़े जा रहे हैं? तमाम तरीके के सवाल जो है दोस्तों खड़े होते हैं। आपकी स्क्रीन पर एक और खबर है। ये जो खबर है दोस्तों दो नवंबर की खबर है।
जो कहती है कि राजस्थान में ईडी अफसर को एसीबी ने गिरफ्तार किया 15 लाख की रिश्वत। वो साहब 20 लाख की रिश्वत डॉक्टर से लेते हुए पकड़े गए, ये साहब 15 लाख की रिश्वत लेते हुए पकड़े गए। अब आप समझिए कि क्या ये ऐसे मामले नहीं है जिन पर कार्यवाही होनी चाहिए, जिन पर एक्शन लिया जाना चाहिए? क्योंकि ऐसे मामलों पर एक्शन लिया नहीं जाता दोस्तों, पता नहीं क्यों। और एक और मुद्दा जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है और जिस पर हमारे देश का विपक्ष कई काफी समय से सवाल उठा रहा है, हमारे देश के सबसे बड़े कारोबारी जिनको प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी की शय का आरोप लगता है कि उनको पूरी शय मिली हुई है और आ, पूरा साथ जो है मोदी जी की सरकार का मिला हुआ है, ऐसा आरोप लग, लगता है दोस्तों, उन कारोबारी पर जो आरोप लगते हैं करोड़ों रुपए के घोटाले के, उस पर किसी तरीके की कोई कार्यवाही होती है क्या? मैं अडानी जी की बात कर रही हूं, उनके ऊपर किसी तरीके की कोई कार्यवाही? क्या वो भ्रष्टाचार नहीं है? और वो जो पैसा वो उन लोगों के ऊपर लेने का आरोप लग रहा है, वो किसका पैसा है? क्या वो जनता का पैसा नहीं है? तो क्या प्रधानमंत्री मोदी जी इन लोगों पर कार्यवाही करने की गारंटी दे पाएंगे क्या? मोदी की गारंटी क्या ऐसे लोगों पर कार्यवाही करने की चलेगी? एक बड़ा सवाल है दोस्तों जो इस वक्त खड़ा हो रहा है। इस पूरी खबर को लेकर आप क्या सोचते हैं, आपकी क्या राय है, कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। फिर मुलाकात होगी आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।